Renderforest.com.
हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Toppers Prime Channel में। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं वन वर्ड सब्सटीट्यूशन, यानी कि वाक्यांश के लिए एक शब्द जो कि प्रीवियस एग्जामों में पूछे गए हैं। देखिए, आपको पता है हिंदी के जो हमने प्रीवियस पेपर किए थे तो हमने देखा था वाक्यांश के लिए एक शब्द जो है ज़रूर आता है एग्जाम में, तो हम जो है इसमें सिर्फ वही करेंगे जो प्रीवियस पेपर्स में पूछे गए हैं। वैसे तो ज़्यादा मुश्किल नहीं आता है वाक्यांश के लिए जो शब्द आते हैं, एक वर्ड जो लिखने होते हैं वो इतने मुश्किल नहीं आते, लेकिन कई बार जो है आ, मुश्किल दे देते हैं जिसमें समझना थोड़ा मुश्किल होता है कि कौन सा जो है इसमें सही आंसर होगा। तो आज जो हम सिर्फ इंपॉर्टेंट करेंगे जो कि एग्जामों में पूछे गए हैं, सारे नहीं करने वाले क्योंकि उसके लिए ऑब्वियस है बुक्स अवेलेबल होती हैं तो वहाँ से पढ़ लिया जाता है, बट हम इसमें वो देखेंगे जो प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए हैं। तो देखते हैं, देखिए शुरू करते हैं। ये पीसीएस मेंस का एग्जाम हुआ था 2011 में, उसमें पूछे गए थे। जिसका उत्तर न दिया गया हो उसे क्या बोलेंगे? अनुत्तरित कहा जाएगा। ठीक है, जिसका उत्तर न दिया गया हो अनुत्तरित। अपने मत को मानने वाला, अपना यानी कि स्व मतावलंबी, ठीक है, जो अपने मत को माने स्व मत मतावली, सॉरी स्व मतावलंबी। ओके, जो कहा न गया हो, जो कहा न गया हो अकथ्य या फिर अकथनीय कह सकते हैं उसको, जिसे कहा न गया हो। परंपरा से जुड़ा हुआ, सुना हुआ नहीं आएगा, परंपरा से जुड़ा हुआ क्या हो जाएगा? पारंपरिक। जो देखने योग्य हो दृष्टव्य। ठीक है, आगे देखिए, जिससे जानने की इच्छा है, मतलब जानने की इच्छा रखने वाला क्या कहते हैं उसे? जिज्ञासु कहा जाता है। पृथ्वी से जो संबंध कर, मतलब पृथ्वी से जो रिलेटेड है उसे क्या बोलेंगे? पार्थिव। जो पूर्व में था लेकिन अब नहीं है, जो पहले था लेकिन अब नहीं है तो वो हो जाएगा भूतपूर्व, यानी कि भूत से भी पहले का कुछ। ठीक है, जो कठिनाई से मिलता है उसे क्या कहेंगे? दुर्लभ। जो आंख से परे हो परोक्ष, और जो आंखों के सामने हो प्रत्यक्ष। ठीक है, आगे देखिए, संदेश लेकर जाने वाला क्या कहलाएगा? संदेश वाहक कहलाएगा। जिसकी गहराई नापी न जा सके, जिसकी गहराई को हम नाप नहीं सकते उसे क्या कहेंगे? अथा कहेंगे। ओके, नष्ट न होने वाला, जो नष्ट न हो अनश्वर। जिस स्त्री का पति जीवित है तो उसे क्या कहेंगे? सधवा। और जिसका मर गया है उसे क्या कहते हैं? विधवा। ठीक है, व्यर्थ खर्च करने वाला अपव्ययी। ठीक है, आगे देखिए, जिसकी आशा न की गई हो अप्रत्याशित। जानने की इच्छा रखने वाला जिज्ञासु। पति के द्वारा छोड़ी गई स्त्री क्या कहलाती है? परित्यक्ता। हाथी की तरह चलने वाली स्त्री गजगामिनी। जिसका शत्रु न जन्मा हो, ये बार बार पूछा जाता है, जिसका शत्रु न जन्मा हो अजात शत्रु। जिसका ईश्वर में विश्वास हो आस्तिक, और जिसका ना हो नास्तिक। वह जिसका कोई शत्रु न हो तो निशत्रु। देखिए दोनों में डिफरेंस याद रखिए, एक था जिसका शत्रु जन्मा ही न हो तो वो अजात शत्रु होता है, और जिसका कोई शत्रु न हो वो निशत्रु होता है। ठीक है, तो ये दोनों आपको पता होनी चाहिए। आगे देखिए, वह लड़की जिसका विवाह होने को हो, जिसका विवाह जो है होने वाला हो, उसे कहते हैं आयुष्मती। ठीक है, वनस्पति का आहार करने वाला, जो सिर्फ वनस्पति वगैरह खाते हैं, सब्जियां वगैरह, तो उसे कहते हैं शाकाहारी। जो दायर मुकदमे का प्रतिवाद करे, प्रतिवादी। ठीक, जिसके आने की तिथि न हो, जिसके बारे में ये ना पता हो कि वो कब आने वाला है, अतिथि। जिसे भले बुरे का ज्ञान न हो उसे क्या कहेंगे? अविवेकी। पैर से मस्तक तक आपाद मस्तक। नीले रंग का कमल क्या कहलाता है? इंदीवर। जो अभी अभी उत्पन्न हुआ हो प्रत्युत्पन्न। ठीक है, आगे देखिए, जिसे ईश्वर में विश्वास न हो नास्तिक हो जाएगा। पसीने से उत्पन्न होने वाला स्वेदज। ठीक है, जो मांस न खाता हो निरामिष। जानने की इच्छा रखने वाला, और जो मांस खाता हो वो भी याद रखिए मांसाहारी होते हैं। जानने की इच्छा रखने वाला जिज्ञासु। जहां खाना मुफ्त में मिलता हो, तो जहां खाना मुफ्त में मिलता हो सदाव्रत। जो कुछ नहीं जानता है, जो कुछ नहीं जानता है अज्ञ। जो बहुत कुछ जानता है बहुज्ञ, और जो सब कुछ जानता है सर्वज्ञ। अज्ञ, बहुज्ञ और सर्वज्ञ। जो कुछ ना जाने अज्ञ, जो सब कुछ जाने सर्वज्ञ, और जो बहुत कुछ जाने बहुज्ञ। ठीक है, धरती और आकाश के बीच का स्थान क्या, स्थान क्या कहलाता है? अधर। ठीक है, जो गणना करने के योग्य हो अयोग्य हो, सॉरी गणना करने के अयोग्य हो, जिसकी गणना नहीं की जा सके, नगण्य। मन की बात जानने वाला मर्मज्ञ, जिसे बुलाया न गया हो अनाहूत। जिसे शब्दों में न कहा जा सके अकथनीय। गुरु के समीप या साथ रहने वाला छात्र अंतेवासी। जिसका कभी अंत न होने वाला हो अनंत कहा जाएगा। जो सब कुछ उदारता से देना जानता हो क्या कहेंगे उसे? औदार्य दाता। जो जरा सा भी खर्च करने में आनाकानी करता हो उसे क्या कहेंगे? कंजूस कहेंगे। ठीक है, प्रिय वचन बोलने वाली स्त्री क्या कही जाएगी? प्रियवंदा, प्रियंवदा।
जिसको जीतने वाला कोई शत्रु न पैदा हुआ हो, अजात शत्रु। देखिए क्वेश्चन वही था लेकिन थोड़ा सा घुमा के पूछ लेते हैं, तो ध्यान रखिएगा उसको। जो बहुत आगे तक सोच कर काम करता है उसे क्या कहते हैं? अग्र सोची। जो मृत्यु के दुख में जाने को है मरणासन। बहुत दिनों तक स्मरण रखने योग्य चिर स्मरणीय। ठीक है, जिसके आने की तिथि न हो अतिथि। जिसे भले बुरे का ज्ञान न हो अविवेकी। जिसे वा, आ, वाणी व्यक्त न कर सके अनिर्वचनीय हो जाएगा। जिसका कोई शत्रु उत्पन्न न हो अजात शत्रु। ऐसा ग्रहण जिसमें पूरा सूर्य ढक जाए सर्वग्रास कहा जाएगा। तो देखिए तीन चार क्वेश्चन तो वही हैं जो हमने पीछे पढ़े, तो रिपीट होते रहते हैं। ये 2003 के हैं, वो पहले के एग्जाम थे। ठीक है, तो क्वेश्चन जो है वो प्रीवियस एग्जाम में से ही उठाए जाते हैं। आगे देखिए, ऐसी जीविका जो आकस्मिक हो, आकाश इते। पृथ्वी के वह ग्रहों के बीच का स्थान क्या कहलाएगा? अंतरिक्ष। जो सामान्य नियम के विरुद्ध हो अविधिक। ज्ञान के नेत्र से देखने वाला अंधा व्यक्ति दिव्य चक्षु। दूध दही घृत शर्करा तथा मधु निर्मित मिश्रित पदार्थ जो देवताओं व भगवान के स्नान हेतु बनाया जाता है उसे क्या कहते हैं? पंचामृत कहा जाता है। ठीक है, जिसकी कोई सीमा न हो असीम, जिसको जाना न जा सके अजय। जो सब कुछ जानता हो सर्वज्ञ। जिसका आदि अंत न हो शाश्वत। जो पढ़ना लिखना जानता हो साक्षर। जो व्याकरण अच्छी तरह जानता हो उसे क्या कहते हैं? व्याकरण। दोपहर के बाद का समय क्या कहलाता है? अपराह्न। जिस पर मुकदमा चलाया गया हो प्रतिवादी। जो व्यक्ति ज्यादा बोले वाचाल कहलाएगा। जिसे अपने कर्तव्य का ज्ञान न हो कर्तव्य विमूढ़। ठीक है, जो कुछ न जानता हो अज्ञ। तो बार बार आ रहा है ये, कुछ न जानता हो अज्ञ पढ़ा हमने। धरती व आकाश के बीच का स्थान अधर कहलाता है। जिसका ज्ञान इंद्रिय द्वारा न हो अति इंद्रिय। जिसके सिर पर चंद्रमा है चंद्रमौली। जिसे अपने कर्तव्य का ज्ञान न हो कर्तव्य विमूढ़। जो व्यक्ति विदेश में रहता है क्या कहलाता है? प्रवासी। जो एक से अधिक भाषाएं जाने बहुभाषाविद। जो युद्ध में स्थिर रहता हो युधिष्ठिर। संध्या व रात्रि के बीच का समय क्या कहलाता है? प्रदोष। अनुचित व्य ओके एक मिनट, अनुचित मत करने के लिए अनुग्रह करना दुराग्रह। ठीक है, आगे देखिए, जानने की इच्छा रखने वाला जिज्ञासु हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन तो बहुत बार रिपीट हो गया। जिसके हृदय में ममता नहीं है वो क्या होगी? निर्मम।
और है जिसके में है वो ममता मई। जो हमेशा रहने वाला हो शाश्वत, जिसकी ग्रीवा सुंदर हो सुग्रीव, जो आमिष नहीं खाता, मांस नहीं खाता निरामिष, जो मृत्यु के समीप हो मरणासन, जो उपकारों को नहीं मानता उसे क्या कहेंगे? कृतघ्न कहेंगे। कठिनाई से समझने योग्य दुर्बोध हो जाएगा, सॉरी, ठीक है, दुर्बोध। नेक्स्ट है जिस पर अनुग्रह किया गया हो अनुग्रहित, जिसका निवारण न हो सकता हो अनिवार्य, जो किसी पर अभियोग लगाए क्या कहलाएंगे? अभियोगी, ठीक है, और जिस पर अभियोग लगाया जाता है अभियुक्त, जिस पर लगाया जाएगा अभियुक्त और जो लगाएगा वो अभियोगी। जो अवश्य होने वाला हो अवश्यम भावी, जो विधि कानून के विरुद्ध हो अवैध, अवैध, अवैध हो जाएगा, सॉरी। जो शोक करने योग्य न हो अशोक्य, जिस पर आक्रमण न हो अक्रांत, जिस पर चिन्ह लगाया गया हो चिन्हित, जिसके समान दूसरा न हो उसे क्या कहते हैं? अद्वितीय। जो सब कुछ जानता हो तो सर्वज्ञ, जिसका कोई अर्थ ही न हो वो क्या हो जाएगा? व्यर्थ हो जाएगा। जो उपकार मानता हो कृतज्ञ, ना माने कृतघ्न। जो पढ़ना लिखना जानता हो साक्षर, जिसे जीता न जा सके अजय, जिसका कोई शत्रु न जन्मा हो अजात शत्रु। अच्छे कुल में जन्म लेने वाले को क्या कहेंगे? कुलीन कहेंगे। जो भू को धारण करे भूधर, जिसने मृत्यु को जीत लिया हो मृत्युंजय, ठीक है। आगे देखिए, जिस पर अनुग्रह किया गया हो अनुग्रहित, गुरु के साथ या समीप रहने वाला छात्र क्या कहलाएगा? अंतेवासी। जो कुछ न जानता हो अज्ञ, जिसका निवारण न हो सकता हो, एक मिनट, अनिवार्य, ओके, इसमें थोड़ा सा डाउट है। जो अवश्य होने वाला हो अवश्यम भावी, जो विधि या कानून के विरुद्ध हो अवैध, जो शोक करने योग्य न हो अशोक्य, जिस पर आक्रमण हो आक्रांत, जिस पर चिन्ह लगाया गया हो चिन्हित। जानने की इच्छा रखने वाला जिज्ञासु, जिसके हृदय में ममता नहीं निर्मम, जो हमेशा रहने वाला हो शाश्वत, जिसकी गरिमा सुंदर हो आ, सुग्रीव। ओके, ये वही है I think, ठीक है, बट वही है, बार बार रिपीट हो रहे हैं। इसमें ये अलग है, विदेश में वास करने वास करने वाला प्रवासी, जो वेतन के लिए बिना कार्य कर रहा हो, वेतन लिए बिना कार्य कर रहा हो, अवैतनिक हो जाएगा। जो किसी के एवज में काम कर रहा हो कार्यवाहक। जो उस पद पर होने के कारण किसी, किसी कार्य में आ, का, किसी कार्य में रत हो पदेन। जो कुछ समय के लिए नियुक्त किया गया हो तदर्थ। जो आधी अवधि तक काम रहता है इसको रहने दीजिए अभी। आगे है जिसे छोड़ा न जा सके अत्याज्य। जो आंखों से सुनता हो चश्रु चश्रुध्रुवा। जो पेट के बल चलता हो उदरचर। जिसका किसी तरह उल्लंघन न किया जा सके अनुसंहनीय। जिसका उत्तर न दिया जा सके अनुत्तरित। जिसे कर्तव्य न सूझ रहा हो किंग कर्तव्य विमूढ़। सौ वर्षों का समूह शताब्दी। दो भिन्न भाषाओं के बीच मध्यस्थता करने वाला दुभाषिया। विष्णु का उपासक वैष्णव। गोद लिया हुआ दत्तक। जानने की इच्छा रखने वाला जिज्ञासु। जिसकी आशा न की गई हो अप्रत्याशित। जो युद्ध में स्थिर रहता है युधिष्ठिर। जो अच्छे कुल में उत्पन्न हो कुलीन। और जो स्त्री कविता रचती है कवयित्री। जिसे क्षमा न किया जा सके अक्षम्य। जिस पर मुकदमा चल रहा हो प्रतिवादी। हाथ से पुस्तक की लिखी प्रति क्या कहलाएगी? पांडुलिपि। बारह से सोलह वर्ष की आयु की कन्या किशोरी। जिसका कोई शत्रु न हो निशत्रु। जो धरती फोड़ कर जन्मता हो उद्भिज। जो पराये का हित चाहे परोपकारी। जो बहुत भाषाएं जानता हो बहुभाषी विद। जो पहले कभी नहीं सुना गया अज्ञूत पूर्व। जो व्याकरण जानता है वैयाकरण। आकाश चूमने वाला गगन चुंबी। जो भेदा न जा सके अभेद। जो कम बोलने वाला हो मितभाषी। जिसे वेतन न मिलता हो अवैतनिक। जंगल में लगी हुई आग दावानल। जिसने उधार लिया हो क्या हो जाएगा? ऋणी हो जाएगा। जो बदला न जा सके अपरिवर्तनीय, और जिसे बदला जा सके परिवर्तनीय। जहां सेना रहती है उसे क्या कहते हैं? छावनी कहते हैं। जो नीतिवान हो उसे नीतीश कहते हैं। जहां आबादी न हो वहां उसको स्थानों क्या कहेंगे? निर्जन कहेंगे। जो विश्वास करने लायक न हो अविश्वसनीय, और जिस जो विश्वास करने के लायक होता है वो विश्वसनीय हो जाता है। जो भवन गिर गया हो खंडर हो जाएगा। जो ईश्वर में विश्वास रखे आस्तिक, ना रखे नास्तिक। जिसमें उत्साह न हो निरुत्साही, और जिसमें हो उत्साही। ओके, जो अधिक बोलता हो वाचाल। जिसके सिर पर बाल न हो गंजा। सरलता से प्राप्त होने वाला सुलभ। सबको समान भाव से देखने वाला समदर्शी। कष्ट सहकर होने वाला कार्य दुष्कर। बहुत कम बोलने वाला मितभाषी। वाचाल मितभाषी, जो ज्यादा बोले वाचाल, जो कम बोले वो मितभाषी। जिस पुरुष का स्वर्गवास हो गया हो स्वर्गीय। आकाश में विचरण करने वाला नभचर। दो भाषाएं बोलने वाला द्विभाषी।
ओके, अभी रहते हैं। खाद्य सामग्री जो यात्रा के समय रास्ते में उपभोग के लिए ली जाती है वो क्या, उसे क्या कहते हैं? पाथे। आधी रात का समय निशीथ, ठीक है, निशी रात होती है, आधी रात का समय निशीथ। जिसके पास कुछ न हो अकिंचन, जिसे बुलाया न गया हो अनाहूत। ओके, मोक्ष की इच्छा रखने वाला मुमुक्षु। रंगमंच के पर्दे के पीछे का स्थान नेपथ्य। हवन में जलाने वाली लकड़ी समिधा। दिशाएं ही जिनका वस्त्र हो दिगंबर। जिसका जन्म कन्या के गर्भ से हुआ हो कानीन। पेट की अग्नि जठराग्नि। जिसका शत्रु जन्मा ही न हो अजात शत्रु। शब्द द्वारा जो व्यक्त न हो तो अव्यक्त, अकथनीय, अनिर्वचनीय तीनों ही कहा जाता है। सांझ व रात्रि के बीच का समय गोधूली। जिसके हाथ में शूल हो शूलपाणि। जो सब कुछ जाने सर्वज्ञ। अच्छी आंखों वाली स्त्री क्या कह ली जाएगी? सुनैना। अपनी इच्छा से आचरण करने वाला स्वेच्छाचारी। एक मां के पेट से उत्पन्न सहोदर। कम खाने वाला अल्पाहारी। जहां तक संभव हो यथा संभव। किए गए उपकार को मानने वाला कृतज्ञ। जो अनुकरण करने योग्य हो अनुकरणीय। कम बोलने वाला मितभाषी। जिसका यश चारों ओर फैल गया हो यशस्वी। पैर से लेकर सिर तक आपाद मस्तक। किए गए उपकार को न मानने वाला कृतघ्न। जिसकी तुलना न की जाए अतुलनीय। स्वयं से उत्पन्न होने वाला स्वयंभू। आकाश को छूने वाला गगन स्पर्शी। जिसका कोई शत्रु न हो निशत्रु। और जिसने मृत्यु पर विजय पाली हो मृत्युंजय कहा जाएगा। जो क्षमा करने योग्य नहीं है अक्षम्य। पश्चिम व उत्तर दिशाओं का मध्यस्थ कोण नयान्य, ठीक है। जिसकी चार भुजाएं होंगी चतुर्भुज। जानने की इच्छा जिज्ञासा। दो बार जन्म लेने वाला द्विज। भविष्य में होने वाला भवितव्य। जो युद्ध में स्थिर रहता हो युधिष्ठिर। जिसके पास कुछ न हो अकिंचन। जिस पर आक्रमण किया गया हो आक्रांत। जिसकी पत्नी मर गई हो विदुर। जो आंखों के आगे उपस्थित हो प्रत्यक्ष। जो मरने का इच्छुक हो मुमूर्षु। गुरु के समीप रहने वाला विद्यार्थी अंतेवासी। जिसने प्रतिष्ठा प्राप्त कर ली प्रतिष्ठित। जीने की इच्छा जिजीविषा। जिसका अनुभव इंद्रियों द्वारा न किया जा सके अति इंद्रिय। जिसकी ग्रीवा सुंदर हो सुग्रीव। दो बार जन्म लेने वाला द्विज। जो क्षमा पाने लायक है सम्य, ठीक है, और जो पाने लायक नहीं है अक्षम्य। जिसके चार पैर हैं चतुष्पद। जो कुछ नहीं जानता अज्ञ। जिसका कोई शत्रु न हो निशत्रु। जो वचन या वाणी द्वारा न कहा जा सके अनिर्वचनीय। बिना पलक गिराए अनिमेष। घुटने तक बाहों वाला अजान बाहु। जिसकी इंद्रियों द्वारा अनुभव न हो अगोचर। जो सबको समान रूप से देखता उसे क्या बोलेंगे? समदर्शी बोला जाएगा। जो भेदा या तोड़ा ना जा सके अभेद। प्रिय वचन बोलने वाली स्त्री प्रियवंदा। जिसके पार न देखा जा सके अपारदर्शी।
ठीक है, जिसका दमन करना कठिन हो दुर्गम, दुर्दम्य। जिसके पास कुछ भी न हो अकिंचन बोलेंगे। निम्न जाति में जन्म लेने वाला अंत्यज, अनिश्चित जीविता जीविका आकाश वृत्ति, जिस पर हमला न किया गया हो अनाक्रांत, जो बहुत मंद गति से कार्य करता हो दीर्घ स्त्री, उचित अनुचित का ज्ञान रखने वाला विवेकी, जो अपने कर्तव्य का निश्चय न कर सके किंग कर्तव्य विमूढ़, अनेक युगों से चलने आने आ, चला आने वाला सनातन, ऐसा कवि जो तत्काल कविता रचित करता हो आशु कवि कहा जाएगा। जिसकी आशा न की गई हो अप्रत्याशित, जिस पर उपकार किया गया हो अपकृत, युगों से चला आने वाला सनातन, जिसे बुढ़ापा न आए अजर, जिसे ईश्वर में विश्वास है आस्तिक, और जो व्याकरण जानता हो व्याकरण। ठीक है, तो आपने देखा एक ही एग्जाम में कितने सारे क्वेश्चंस जो थे बार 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 रिपीट हो रहे थे। ठीक है, तो ऐसे ही आते हैं क्वेश्चन, रिपीटेड ही होते हैं सभी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। Thank you so much.